कि वाइग्ड पॉड़क्ट ही क्यों आई इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में जानेंगे कि एग्ड पॉड़क्ट पे हम किस तरीके से काम कर सकते हैं जैसे कि की जितने भी पॉड़क्ट है है उनका जोичего क्रस्टमर बेसन वह बहुत बड़ा है आपने इस कीवा के जो कस्तमर है वह बहुत कम हैं सिर्फ पानि उसके customer हैं नहीं आज हम इस चीज़ को थोड़ा सा देखने की कोशिश करेंगे कि और कौन-कौन हमारा customer हो सकता है जितने भी कीवा के product है एग्रो product है वो सारे के सारे organic है यानि कि किसी का कोई भी side effect नहीं है और जिसने भी आज तक कीवा के agro product को इस्तिमाल किया है उनका जो result मिला है वो बहुत ही अच्छा मिला है तो आगे चलते हैं बात करते हैं हमारे target customer के बारे में ये बहुत important है तो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा देखिए target customer definitely जो किसान है वो हमारी first priority है किसानों तक हमने पहुँचना ही जाबा और कौन हमारे customer हो सकते हैं उसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे तो सबसे पहले आते हैं feed store shop वाले यानि कि जहां से किसान बीज लेने जाता है क्या वो हमारे customer नहीं हो सकता है definitely हो सकता है आप खुल सोचिए एक दुकान पे 100, 200, 500, 2000, 2000 तक जो किसान है वो अपन customer के customer को अपना customer बना लें तो आप खुल सोचिए क्या हम उसमें business नहीं कर सकते हैं तो दोस्तों इन लोगों को अपनी list में शामिल करना शुरू कर दीजिए क्योंकि अगर ये लोग आपके customer बन गे तो definitely जो किसान है आपकी पहुँच जो है उन तक आसानी से हो सकती है इसके definitely वो हमारे बहुत ही अच्छे customer बन सकते हैं इसलिए इन लोगों को अपनी list में शामिल करना शुरू कर दीजिए आईए आगे देखते हैं नर्सरीज वाले अब ये नर्सरीज वाले हमारे customer कैसे हो सकते हैं देखिए जो नर्सरीज में गाओं के लोग भी जाते हैं शहर के लोग भी जाते हैं शहर के लोग अपने घर के बाग बगीचे के लिए जो पेड़ पौदे गंबले वगारा फूल वगारा लेने जाते हैं तो क्या वो हमारे customer नहीं है, एक चीज़ का थोड़ा सा दिमाग में बिठा लीजिए कि जो agro product हैं, वो सिरफ खेतों के इस्तमाल करने के लिए नहीं है, जहां पे भी आपको paid पौदे दिखें, फसल दिखें, वहां पे agro product इस्तमाल किया जा सकता है, अगर कोई nursery में गमला ल अपनी list में शामिल करने शुरू कर दिजिए, ये सबी लोग जो हैं आपके ask-dos में ही मौजूद हैं, आईए आगे चलते हैं, आगे देखते हैं, तो दोस्तों आगे आते हैं, gardener, जो माली हैं, ये आपके बहुत बड़े customer हो सकते हैं, आज तक हमारा जो पूरा focus रहा है, व चावल का मौसम आया है, चावल बीजेंगे, तो हम उसी हिसाब से उनको जो product हैं, वो बता सकते हैं, लेकिन दोस्तों, जो gardener है, जो माली है, माली कभी भी मौसम के अनुसार काम नहीं करते हैं, उन्होंने अपना घर चलाना है, उन्होंने रोजी रोटी करनी है, तो उसके यह वो तो daily basis पे, weekly basis पे, monthly basis पे काम करते हैं, मैंने आपको पहली बात बोली थी, कि जाधर जो लोग है, वो किस चीज़ के उपर काम करते हैं, वो काम करते हैं, food supplement, wellness product, home care, personal care, aggro product के उपर बहुत कम लोग काम करते हैं, और जितने भी काम कर रहे हैं, वो सारे के सारे किसानों से मिलते हैं, आपने आज तक कभी किसी को माली से मिलते हुए देखा है, कि कोई माली से जाके मिल रहा है, उनको पर बता रहा है, नहीं, होगा तो बहुत ही कम होगा, तो दोस्तों, target हमारा वो ही रहेगा, लेकिन अगर हम एक additional, एक ऐसा customer अपने साथ जोड लें, जिससे कि ह हमें जो sale है, वो बहुत अच्छी निकल के आ सकती है, देखिए, जहां पर भीड जा रही है, अगर भीड से हटके थोड़ा सा करने की कोशिश करेंगे, तो definitely आपको जो result मिलेगा, वो बहुत ही अच्छा मिल सकता है, भीड से हटके चलिए थोड़ा सा, भीड तो सभी उसी जा रही है, तो अगर आप वहाँ पर माली को एड कर लेते हैं, अब माली से आज तो कोई भी नहीं मिला है, हर गली में, महले में, कॉलोनी में, सेक्टर में, शेहर में, आपको माली मिल जाएंगे, आपको पता है आपके महले में कितने माली है, नहीं, आपके शेहर में कितन दो सो से तीन सो जो घर हैं वहाँ पे बाग बगीचा गमले वगारा ये सबी जो है वो रखते हैं वहाँ पे मैंटेन करते हैं उसको तो उनकी देखबाल कौन करता है माली करता है तो डेफिनेटली अब आप दिखे एक माली 20 से 25 घरों की देखबाल करते हैं तो आप अपने मह महले में, अपनी कोल्वनी में हिसाब लगा के देखे कि आपके इरद गिरद कितने माली होंगे वहां पे, आपके शेहर में कितने मुहले होंगे, आपकी स्टेट में कितने माली होंगे किसी का कोई भी data नहीं है तो दोस्तों ये एक नया customer है जहां तक आज तक कोई भी company नहीं पहुंची है कीवा वहाँ पे सबसे पहले पहुंचने वाला है और आप सभी लोग lucky हैं कि आपको ये सभी जो चीजें हैं training के माध्यम से हमारे कीवा management के माध्यम से आपको ये जो सभी चीजें हैं वो provide की जा रही है तो दोस्तों अब सिर्फ दिक्कत है कि इन से मिलने की इनके साथ बात करने की कैसे हम इस चीज के उपर काम कर सकते हैं तो माली को अपनी list में सबसे top के उपर जो जह है वो जगा दे दीजिए सबसे पहले इनको अपनी list में शामिल कर लीजिए चलिए आगे जलते हैं लेकिन इसके उपर मैं calculation भी आपको दिखाऊंगा कि calculation से किस तरीके से हम आसानी से जो business है वो कर सकते हैं आई आगे देखते हैं इसके लावा और कौन हमारा customer हो सकता है जो school and colleges वाले है school colleges वाले हमारे customer कैसे सकते हैं देखिए जहां पे भी बाग बगीचा है वहां पे हमारा customer है अब school colleges में जो बाग बगीचे होते हैं उनकी देखबाल कौन करता है definitely माली करते हैं और जो बड़े बड़े school colleges होते हैं universities होते हैं आपके पास कितने सारे customer आपके आस्पडोस में ही आ सकते हैं इसके लावा आईए इसके लावा और कौन हमारे customer हो सकता है जो hotels and marriage palaces वाले हैं देखिए hotel marriage palaces वाले महंगे से महंगे paid पौदे लगाते हैं अपनी property में ताकि इनकी जो property है इनका जो hotel है marriage palaces है वो जाद से जाद सुन्दर दिख सके तब इनके पास customer आते हैं तो इन महंगे paid पौदों की देखबाल के लिए ये किसको रखते हैं माली को रखते हैं तो दोस्तों simple सी चीज है अगल आप google पे search करेंगे कि आपके शेहर में कितने school, colleges, hotel, marriage palaces, malls, universities है तो आधी list आपको वहीं से मिल जाएगी कि इन जगां पे आपके जो customer है वो आपको मिल सकते हैं और उनके पास already बने बनाए सभी के पास customer है आपको ज़्यादा efforts करने की दुरूद नहीं पड़ेगी मुझे एक चीज़ बताइए एक माली 20-25 घरों में काम करता है जो घर का owner होता है जो घर का मालिक होता है वो किसकी बात सुनता है वो माली की बात सुनता है माली इसको बताता है किस मौसम में कौन से paid positive लगाने है कौन सी खाद दालनी चाहिए तो अगर माली ये बताएगा कि आप कीवा का ये वाला agroplot इस्तेमाल कीजिए तो का घर का मालिक कभी उसको मना कर सकता है नहीं तो दोस्तों वो अपने हमेशा माली की बात सुनेगा क्योंकि इसको पता है कि इसको experience है ये जो चीज बता रहा है वो चीज ठीक बता रहा है वो मेरे paid post के लिए बहुत अच्छी है तो आपके पास customer बना बनाया है तो दोस्तों इस चीज के ओपर काम कीजिए ये जो customer है, target customer है इससे आपका जो business है वो बहुत ही अच्छा हो सकता है तो चलिए चलते हैं हम हमारे आज के product के बारे में unique product के बारे में जानने के लिए ताकि जो सभी चीजे आपकी जो queries है, जो आपकी problems है इसके regarding वो आज हम उसको दूर करने की कोशिश करेंगे तो दोस्तों product को शुरू करने से पहले जो एक जानकारी है वो हम देख लेते हैं जैसे कि pathogens अब ये pathogens क्या होते हैं देखिए scientific word है हम आसान भाषा में करने की कोशिश करेंगे बिल्कुल simple language में देखिए दो तरह के bacteria होते हैं अच्छे bacteria और बुरे bacteria बिल्कुल simple सी चीज़ है कि जो बुरे bacteria होते हैं वो हमारी फसल को पेड़ पौदों को खराब करने का काम करते हैं तो फिर हम क्या करते हैं फिर हम कीट नाशक का इस्तिमाल करते हैं लेकिन अगर कीट नाशकों का इस्तिमाल करने के बाद भी हमें result नहीं मिल पा रहा है बिमारी दूर नहीं हो पा रही है तो हम कौन सा product इस्तिमाल कर सकते हैं So ladies and gentlemen, आप सभी के सामने पेश है हमारा आज का unique product Kiva Agro 80+. एक बार जोरदार तालियां प्लीज आपके लिए और Kiva Agro 80 plus के लिए. Thank you, Thank you. वो offer खतम होने से 12-13 दिन पहले ही वो stock से खतम हो चुका था, out of stock हो चुका था, और मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा कि हमारा एक stockist है, stock point है, जिसने की 7 लाक रुपे का सिरफ Agro 80+, जो है, उसने खरीदा था, सिरफ एक product, buy one, get two product, 500 रुपे का product है, या राइट शोरी, 600 रुपे का product है, 599 रुपे का product है, यानि कि 600 रुपे में उसने अठारा सो रुपे का जो product है, उसने उस तरीके से उसको परचेज किया था, वो उसके उपर retailing का business करना चाहता था, तो हमने उससे पूछा भी, कि आप इसके उपर किस तरीके से काम करना चाहते हैं, त आप हमें हर Saturday को जो agro के regarding, या veterinary के regarding, या business training के regarding, जो training है, वो आप हमारे साथ schedule fix कर लीजे, तांकि हम अपनी team को जो भी है, उनको इसके बारे में असानी से बता सकें, और दोस्तों उसकी जो calculation है, वो बहुत जबरदस्त थी, तो उसके बारे में भी हम आगे चलके बात समझने की कोशिश करेंगे, लेकिन अभी हम समझते हैं कीवा agro 80+, बहुत ही unique product, असानी से समझेंगे, किसी भी product को अगर समझना चाते हैं, तो चार चीजें उसकी जान लीजिए, पहली चीज उसके अंदर क्या चीज मुझूद है, दूसरी चीज वो काम कैसे करता है, तीसर की हम समझ सकते हैं, और फिर किसी को भी आप इसके बारे में असानी से बता सकते हैं, नहीं तो लोग आपको हमेशा यही पूछेंगे कि सार इसको लेना कैसे है, इसके फाइदे क्या है, साल-साल, दो-दो साल, तीन-तिन साल तक भी चलता रहेगा, तो असानी से समझें, और परसाने से किसी को भी आप समझा सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं कीवा एग्रो 80 प्लस के बारे में अब जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है अब यह समझना सोड़ा सा मुश्किल है सिंपल सी चीज है ताकि आप किसी को भी समझा सकें कीवा एग्रो 80 प्लस के अंदर 80 परसेंट चिकनाहट को खतम करने वाले जो तत्व हैं वो इसके अंदर मौझूद हैं तो यह हमें इसके बारे में परचल गया कि इसके अंदर क्या चीज नहीं मौझूद है चिकनाहट को खतम करने वाला आसानी से आप इसके बारे में याद रख सकते हैं दिमाग में अब बात करते हैं यह काम कैसे करता है देकर बलकुल सिंपल है तीन तरीके से काम करता है, activator है, spreader है और wetter है, activator का मतलब कि जो भी pesticides होते हैं, जो भी कीट नाशिक होते हैं, अगर हमें उनका result नहीं मिल पा रहा है, तो ये उसकी power को, यानि कि उसकी शक्ति को बढ़ा देते हैं, उसको activate कर देते हैं, ताकि वो अच्छे तरीके से अपना का कर सके, तो ये activator हो गया, spreader, अब जितने भी कीट नाशिक होते हैं, उनमें oil होता है, आपने देखा होगा कि जब हम पानी में oil को अगर mix करें, तो वो mix नहीं हो पाता है, उसकी भूंदे बन जाती है, drops बन जाती है, उसकी droplets, तो उसका result नहीं मिलेगा जब हम spray करेंगे फसल अच्छी तरीके से mix हो जाता है, और जब हम उसको spray करेंगे, तो उसकी जो layer है, जो परत है, वो चड़ जाती है, पत्तों की उपर, फसल की उपर, और हमारी जो फसल है, वो बीमारियों से बच जाती है, वेटर के रूप में कैसे काम करता है, क्योंकि मिट्टी में नमी को ब इस्तिमाल करते हैं, तो जो मिट्टी में नमी को बना के रखता है, ताकि जो जड़े है, जो roots है, वो गहराई तक चली जाएं, और हमारी जो फसल है, वो अच्छी हो सके, और नमी होने की वज़े से पहले अगर हम खेतों में 10 दिन बाद पानी दे रहे थे, अब हमें 17 दिन को एक दो बार पढ़के, आप असानी से किसी को भी बता सकें, तो आगे जलते हैं, अब आगे दिखते हैं, इसके benefits क्या हैं, बिल्कुल सिंपल है, नॉर्मल से benefits अपने दिमाग में बिठा लीजिए, पहली चीज की जैसे यह all-purpose spray है, यानि कि आप इसको किसी भी pesticide, insecticide, herbicide, या सिंचाई के दौरान, यानि कि जब भी आप कीट नाच्कों के इस्तमाल कर रहे हैं, या फंगी साइड का, या खर्पतवार के इस्तमाल कर रहे हैं, या आप खेतों में पानी दे रहे हैं, सिंचाई कर रहे हैं, तब भी आप की वा अग्रुएटी प्लस का इस्तमाल कर स साथ में जो स्प्रेय पंप होता है उसको ब्लॉक नहीं होने देता है क्योंकि जो कीट नाशक होते हैं उनमें चिकनाहट होती है तो वो जो स्प्रेय पंप होते हैं उनको वो ब्लॉक कर देता है लेकिन कीवा एग्रोटी प्लस ऐसा होने नहीं देता है अब जैसे लिखा आग बीज अंकुरित हो रहे थे, तो अब 100 में से आपके 90, 92, 95 तक जो आपके भीज है वो अंकुरित होना शुरू हो जाएंगे, तो ये इसका पता चल गया हमें, non-phytotoxic, बायो-degradable है, यानि कि मिट्टी में ही रच मिच जाता है और परेवरन को कोई भी नुकसान नहीं पहुचाता है, तो ये चीजें हमें इसकी पता चल गी, कि इसके benefits क्या है, असानी से दिमाग में बैठ जाएंगे, और हम ये किसी को भी असानी से बता सकते हैं, आगे चलते है अब ये है research and development का, देखिए, इसको याद नहीं करना है, ये सरफ आपकी जानकारी के लिए है, इसमें ये कहा गया है, कि जो कीवा एग्रो 80 प्लस है, इसको बहुत सारी agriculture universities में, बहुत सारी फसलों के उपर test करने के बाद ही इसको market में उतारा गया है, तो ये इसके research and development का जो simple है, बिल्कुल असानी से पता चल जाएगा आपको, अगर आप insecticide, pesticide का इस्तिमाल कर रहे हैं, right, कीट नाशी का अगर आप इस्तिमाल कर रहे हैं, तो सिरफ 5 ml कीवा एग्रो 80 प्लस को 15 लीटर जो pesticide का mixture है, उसमें आप इसको mix करके normally spray कर सकते हैं, pesticide के mixture में, जितना भी पा हर रहे हैं, herbicide यानि की जो खर्पतवार होते हैं, जैसे फसल के साथ जो जंगली पौधे उग जाते हैं, right, तो उनको herbicide बोला जाता है, उसके लिए herbicide का इस्तिमाल किया जाता है, अब इसको करना कितना इस्तिमाल है, देखिए, 20 ml कीवा एग्रो 80 प्लस को 15 लीटर जो आप herbicide का mixture मनाएंगे, 15 लीटर herbicide mixture में सिरफ 20 ml कीवा एग्रो 80 प्लस आपको इस्तिमाल करना है, नौर्मली सप्रे करना है, right, और लास्ट में सिंचाई के दोरान, जब भी आप पानी देते हैं, एक चीज़ का आपने ध्यार रखना है कि जब भी आप पानी देते हैं, तो पानी 80 लीटर पानी में मिक्स करके एक एकड के खेत में इस्तिमाल कर सकते हैं, अगर मैं नॉर्मल रेश्यो बताऊं इसकी, तो एक लीटर पानी में 2 ml कीवा एग्रो 80 प्लस आपको मिक्स करके इस्तिमाल करना है, जैसे अगर घर के बाग बगीचे में, या गमले वगारा में इस इसको किसी बी किसी के साथ भी यानि कि किसी भी कीट सिर्फ किसानों तक सीमित नहीं रहना है तो मुझे तो मुझे आशा है कि आपको यह जो प्रड़क्त है बहुत ही असानी से समझ में आ चुका होगा तागेट कस्टमर हमने देख लिए कि हमारे टागेट जो कस्टमर है वो कौन से हो सकते हैं अब लास्ट में बात करते हैं कि इस प्रड़क को किस तरीके से बेचा जा सकता है इस इ今回 इमपॉर्टेंट कस्टमर हैं लेकिन जो जादने हमारा फोकस रहता है वो सिरस्फ पिसानों तक रहता है तो हमने उस चीज़ के बारे में बात की कि Mali से क्यूं मिलना चाहिए क्योंकि वो अपना सीजेडली काम नहीं करते हैं वो तो daily basis पर weekly basis पर monthly basis पर काम करते हैं तो बहुत ही जबर्दस आने वाली है किस तरीके से आप business कर सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे तो सबसे पहले मान लीजिए कि आपकी टीम में दस distributor काम कर रहे हैं दस ऐसे लोग जो आपकी टीम है जो काम आपने बोला वो काम उन्होंने किया हमें ऐसे दस लोगों को ढूणना है अब इनसे हमने करना क्या है? अब अगला step क्या है? अगला step है कि हर एक distributor के पास 100 माली की list होनी चाहिए. 100 माली हमारे हर एक के पास होने चाहिए. अब कुछ लोग यहां पर बोलेंगे कि सर 100 माली कहां से लेकर है? इतने तो हमारे शहर में भी नहीं होगे. दोस्तों, हमें पता ही नहीं है कि हमारे शहर में कितने माली हैं. मैंने आपको बोला था, Google पे सर्च कीजिए, आपके शहर में कितने school, colleges, hotel, marriage palaces, universities, malls वगारा हैं, आधे customer आपको वहीं पर मिल जाएंगे. आपके शहर में कितने महले हैं, कितने घर हैं, कितने colonies हैं, कितने gardens हैं, कितने गमले हैं, या तो पहले वो गिल लीजिए, नहीं तो उनकी list जो है वो बनाना शुरू कर दीजिए. ये सभी customer आपके आसपोडोस में ही मौजूद हैं. तो हमें सबसे पहले 100 माली चाहिए. अब 100 माली के list ही कठी क्या है? मेरे को 100 माली की list इकठी करनी है. दूसरे चीज़ क्या होती है? duration. कितने समय में इकठा करना है? ये important है. अब 100 माली की list कब तक इकठा कर सकते हैं? उसके लिए क्या करना पड़ेगा? यानि कि पहले मैं को माली से मिलना पड़ेगा? कितने माली डेली के मिल सकते हैं? सिर्फ माली के उपर calculation बता रहा हूँ. बाकी के calculation आप खुद उस तरीके से कर सकते हैं. ध्यान से सुनिएगा. अगर मैं बोलू कि 10 माली डेली को मिलना असान है या मुश्किल है? तो कुछ लोग बोलेंगे सर असान है, कुछ लोग बोलेंगे सर मुश्किल है. कुछ लोग 10 माली मिलना मुश्किल है, तो 5 माली डेली के मिलना असान है या मुश्किल है? हम कुछ लोग बोलेंगे सर असान है, कुछ लोग बोलेंगे सर मुश्किल है. probability हर जगा पे रहती है. 5 माली अगर मिलना डेली के मुश्किल है, कोई दिक्कित वाली बात नहीं है. असान सा काग किजिए कि क्या हम तीन माली डेली के मिल सकते हैं मुझे कमेंट कीजिए मुझे आपके कमेंट का इंतधार है बिल्कुल मिल सकते हैं कोई बात ने दोस्तों अगर फिर भी किसी को इसमें डाउट लग रहे हैं पहले तो हमें मुझे की परिभाशा ही नहीं पता है मुश्किल होता क्या है एक्टुली में मुश्किल किसे बोलते हैं हम क्या मान के चलते हैं जिस काम को करने का हमारा मन नहीं करता है उसको हम मुश्किल मान के चलते हैं यानि कि अगर इस कमरे में बैठे हैं दूसरे कमरे में जाना है ठंड लग रही है रजाई में बैठे हैं ल मेरे को यहाँ से चलके वहाँ तक जाना है तो वो मेरे को पेन होगा दर्द होगा तो उस चीज़ को हम मुश्किल बोल सकते हैं तो मुश्किल की परिभाशा ही हम लोगों को अभी तक पता नहीं है तो अब 100 माली, 3 माली डेली के मिलना मुश्किल है, कोई दिक्रत वाली बात नहीं है, एक दिन में एक माली को मिलना आसान है या मुश्किल है, प्लीज कमेंट कीजिए, क्या एक दिन में एक माली को आसानी से मिला जा सकता है, प्लीज मुझे नीचे कमेंट कीजिए, एक दिन में एक माली को मिल सकते हैं या नहीं मिल सकते हैं मुझे आपके कोमेंट का इंतदार है येस असानी से मिल सकते हैं देखिए आप दिन भर दिन भर कोई मर्जी काम कीजिए कोई दिक्कत नहीं है आप food supplement के उपर काम कर रहे हैं कीजिए आप कोई job कर रही है आप कोई business कर रहे हैं कीजिए कोई दिख्यत वाली बात नहीं है हमें सिरु Agro product के लिए एक आप से चोटा सा target चाहिए कि Agro product के लिए एक चोटा सा target क्या है कि आपने के एक नए माली को मिलना है तो दोस्तों अगर आप डेली चाहे सुबह 6 बजे मिलेजिए चाहे सुबह 7 बजे मिले या रात के 12 बजे तक मिले लेकिन आपको एक माली से मिलना ही मिलना है तो अगर आप एक माली को डेली से मिलेंगे अब इसमें संडे मंडे नहीं आना चाहिए दिवाली होली नहीं आने चाहिए, दुशारा नहीं आना चाहिए, कोई फेस्टिवल वगारा कुछ नहीं आना चाहिए अगर टागेट लिया है कि डेली के एक माली को मिलना है, तो मिलना ही मिलना है तो अगर दोस्तों आप इस तरीके से करेंगे अगर डेली के एक माली को मिलेंगे तो आने वाले तीन सवा तीन महिने के बाद आपकी टीम के हर एक डिस्टिबीटर के पास सौ माली की लिस्ट इकठी हो जाएगी तो कि 100 माली की लिस्ट इकठी करना मुश्किल है असानी से की जा सकते हैं अब 100 माली की लिस्ट अगर हमारे पास इकठी हो जाती है उनसे अगर हम मिल लेते हैं उनको हम एक नया जो income का source है अगर हम वो दिखा देते हैं तो अब एक चीज बताईए कि एक माली 20-25 गरों में काम करता है अब हमें उससे सेल चाहिए क्योंकि हम किसलिए काम कर रहे हैं बिजनस के लिए सेल के लिए काम कर रहे हैं तो हमें हर किसी से सेल निकालनी है एक माली हमें एक महीने में कितने रुपई की सेल दे सकता है एक माली 20-25 गरों में काम करता है 15-20,000 रुपे की सेल वो असानी से दे सकता है हम कितनी सेल निकाल सकते हैं यह important है अब मुझे बताइए एक माली से 15,000 रुपे की सेल निकालना असान है या मुश्किल है बिल्कुल कुछ लोग बोलेंगे असान है कुछ लोग बोलेंगे मुश्किल है को दिक्कत वाली बात नहीं है 10,000 रुपे की सेल निकालना असान है या मुश्किल है एक माली से एक महिने में 30 दिनों में 30 दिनों में हमें 10,000 रुपे की सेल असान है या मुश्किल है कुछ से 20 घरों में काम करता है चलिए वो भी शोड़ दीजिए तागेट हम आसान सा लेंगे ताकि दिमाग की उपर कोई बोज ना पड़े कोई और पहले ही बहुत सारी टैंशल नेकी गूम रहे हैं को दिक्केत वाली बात नहीं है अब मुझे बताइए तीन हजार रुपे की सेल निकालना आसान है या मुश्किल है एक माली से एक महिने में तीन हजार रुपे की सेल कोई दिक्केत वाली बात नहीं है एक हजार रुपे की सेल एक माली से एक महिने में निकालना आसान है या मुश्किल है मुझे प्लीज नीचे कोमेंट करके गर से निकाल के दे सकता है, वो 20-25 गरों में काम करता है, आप एक चीज का ध्यान खीएगा, वो 20-25 गरों में कर सकता है, लेकिन हम target क्या लेंगे, आसान सा target लेंगे, जो भी आपका team का नया person आएगा, जो भी आज नए लोग यहाँ पे जुड़े होए हैं, target हम वो लेंगे, यह team के लिए होते हैं, तांकि हम अपने team को जोड सकें, अब हमें हर एक माली से क्या चाहिए, 1000 रुपे की sale चाहिए, तो अगर आप यह काम कर लेते हैं, तो दोस्तों अब calculation देखे का जब वर्दस निकल के आने वाली है, अगर आपकी team में 10 distributor हैं, जो आपकी दरह काम कर रह हैं, और हर एक के पास अगर 100 माली की लिस्ट है, यानि कि आने वाले 373 महिने के बाद आपके पास 1000 माली की लिस्ट इकठे होने वाली है, आसानी से हो सकती है, एक माली डेली का मिल रहे हैं, आप और आपकी team भी उनको भी यही सिखाना है, जो आपने सीखा है, कि आपने डे calculation आपके सामने है, अगर 1000 माली हैं और 1000 रुपे की सेल हर एक माली से निकाल रहे हैं, तो 10 लाख रुपे का business एक महिने में सिर्फ माली आपको दे सकते हैं, मैं आपको और कोई काम छोड़ने के लिए नहीं कह रहा हूँ, आप जो मर्जी business कर रहे हैं, आप जो मर्जी job कर रह हैं, कोई दिक्रत वाली बात नहीं है, एग्रोप्रट के उपर, सिर्फ एक छोड़ा सा target के आपने एक माली को मिलना है, और 1000 रुपे की सेल निकालनी है, क्यों कोई बहुत बड़ी बात है, 10 लाख रुपे कम लग रहे हैं, कोई दिक्रत वाली बात नहीं है, 1000 की जगा 2000 काम कोई और हो सकता है, तो दोस्तों हम ये काम कर सकते हैं के नहीं कर सकते हैं, मुझे आप सबके कोमेंट्स चाहिए, आप सबके मुझे कोमेंट्स चाहिए, क्या हम ये काम आसानी से कर सकते हैं के नहीं कर सकते हैं, 10 लाक रूपई की सेल पर मंत निकालना असानी से बिल्कुल बिल्कुल बहुत ही आसानी सेल निकाल सकते हैं, दोस्तों, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, कोई rocket science नहीं है इसमें, सिर्फ माली से मिलना है, माली को ढूड़ना कहां है, ये भी आपको बता दिया है, सिर्फ उस से जाके बात करनी है आपने तो अगर आप इस तरीके से करेंगे तो दोस्तों आपको बिजनस को बड़ा करने से कोई भी नहीं रोख सकता है और अब लास में बात करते हैं जो हमें एक बार-बार जो चीज जो हमें देखने को मिल रही है अवेलेबिल्टी ऑफ एग्रो प्रड़क्त जो एग्रो प्रड़क्त है उनकी जो अवेलेबिल्टी है उसमें कहीं न कहीं पर दिक्कत आ रही है हमें क्या चीज है देखिए एक सिंपल सी चीज है जब तक दु उनके पास सारे प्रड़क्ट नहीं है एग्रो प्रड़क्ट वेटिनरी प्रड़क्ट उनके पास नहीं है बहुत सारे ऐसे हैं जिनके पास नहीं है मुझे एक चीज़ बताईए अगर दुकान पर समान नहीं होगा तो क्या वो समान बिकेगा नहीं बिकेगा राइट कैसे मा कस्टमर सर्विस बढ़ अच्छी करते हैं तो आप ऐसी कस्टमर सर्विस लेंगे आप क्या करेंगे आप दूसरी दुकान पर जाएंगे वहां से चाय पत्ती खरीदेंगे घरा के चाय बनाएंगे और चाय को पीएंगे दोस्तों ऐसा ही हमारे साथ होता है हम क्या करते हैं हम चाहिए और विम बार लेने जाते हैं साथ में दहीं भी भी लेखे आ जाते हैं लेकिन अगर हम अपनी दुकान पे इसारे समाण नहीं रखेंगे तो आप खुद बताईए आपका समान कैसे बिखेगा हो सकता है वो य प सप परंपर लेने आए जितने भी हमारे stock point हैं, वहाँ सभी पे जो agro product हैं, veterinary product हैं, वो available होने चाहिए, और जितने भी हमारे leaders और distributors हैं, सभी के पास agro product की availability होनी चाहिए, ताकि वो कहीं पे भी किसी को भी आसानी से दिखा सकें. तो दोस्तों मुझे आशा है कि आपको यह जो business point है, यह जो business का तरीका है, जो calculation है, वो आपको बहुत ही असानी से समझे में आ चुके होगी, बहुत ही असान है, बहुत ही असान है business करना, सिर्फ हमारे दिमाग में है कि यह चीज़ मुश्किल है, जब घर के बाहर पाउं रख अब buy one, get two free का, यह जो आपको यहाँ पर सामने दिखाई जे रहा है, buy one, get two free का, जो offer निकाला हुआ है, यह आपके लिए है, दुबारा से निकाला है, क्योंकि demand इतनी ज़ादा बढ़ चुकी है, agro 80 plus की, कि company को यह जो offer है, leaders और distributors की request पे, वो दुबारा से निकालना है, और आप यकीन मानेंगे कि हमारे अभी तीन ऐसे super stock इस खुले हैं, जिन्नोंने सिरफ कीवा agro 80 plus ही purchase किया, उनका order डला हुआ है, अभी उनका order pending चल रहा है, उनको order अभी नहीं मिल सकता है, क्योंकि order जो है, वो बहुत जादा संख्या में आ रहे है, buy one, get two free का, दुबार से आपके पास offer आया है, यानि कि 600 रुपे में 1800 रुपे का जो product है, वो आपको मिलने जा रहा है, और यह जो offer है, सिरफ 20 जनवरी तक है, आज 15 तरीक हो चुकी है, 5 दिन आपके पास बचे हैं, तो अपनी team के साथ बैठी है, उनके साथ बात कीजिए, डेली अपनी team के साथ इस चीज़ की problem आ रही है आपकी team को, उनके साथ बात कीजिए, तो मुझे आशा है दोस्तों कि आपको आज का जो session है, वो बहुत ही अच्छा लगा होगा, और इसी तरीके से agro product के उपर आप लोग जो है, वो बहुत ही जबर्दस जो काम है, वो कर सकते हैं, तो इसी के and gentlemen, leaders and distributors की आप सभी लोगों ने इतने इत्मी नाम से आज का जो session है, इसको training को सुना और मुझे आशा है कि कुछ ना कुछ आपको सीखने के लिए ज़रूर मिला होगा, तो जल्द ही मिलेंगे दूसरे session में, किसी दूसरे product के साथ, तब तक के लिए आप सभी का बहुत-ब झाल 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 झाल